नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आज मैं आपको ले चलूंगी दो ख़ास मेहमानों की तरफ। एक ऐसा चेहरा जिन्होंने आदिवासी संघर्ष किस तरह से लड़ा जा सकता है, कुछ भी कर ले सरकारें, कुछ भी कर ले पुलिस, कितना भी दमन, लेकिन तन कर जब आदिवासी महिला खड़ी होती है तो उसका चेहरा होता है सोनी सोरी का। और आज आपकी मुलाकात सोनी सोरी के छोटे रूप उनकी बेटी अक्षरा सोनी से कराने जा रहे हैं। वह दिल्ली आई हुई हैं। दोनों ही लोग दिल्ली में आदिवासियों के हक के लिए जो संघर्ष चल रहा है, इसमें जो जन सुनवाई है उसमें शिरकत लेने के लिए पहुंची हैं। और अब हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सोनी सोरी ने जो संघर्ष शुरू किया आदिवासियों का, जन जंगल जमीन का, जिस तरह से उन्होंने बतौर शिक्षिका अपना ज़िंदगी का एक बहुत अहम सफ़र शुरू किया था और आज वह देश और दुनिया में आदिवासी एक्टिविस्ट ही नहीं, भारत की लीगल राइट्स किस तरह से लड़ी जा सकती हैं, ज़मीन पर रह के कैसे आंदोलन को आगे चढ़ा बनाया जा सकता है, इसका एक प्रतीक हैं सोनी और अक्षरा। आपका NewsClick में बहुत बहुत स्वागत है। आ, सबसे पहले आ, दर्शकों को बता दें कि अक्षरा दसवीं की पढ़ाई कर रही हैं, सत्रह अठारह साल की हैं आप जी। और अभी कदम कदम पर जो आंदोलन चल रहा है बस्तर में, छत्तीसगढ़ में आदिवासियों का, उसमें एक बहुत अहम भूमिका निभा रही हैं अक्षरा जी। सबसे पहले अक्षरा, आप बताइए कि आप क्या पढ़ती हैं, कौन से स्कूल में पढ़ती हैं और कैसे आंदोलन में आप हिस्सा लेती हैं?
मैं, मेरा नाम अक्षरा सोरी है। मैं छूलो आसमान टारली दंडियारा से पढ़ाई करती हूँ और मैं दसवीं क्लास में पढ़ती हूँ। और मैं बचपन से मतलब ये तो मैं नहीं जानती थी कि मैं तो इस तरीके से लड़ना भी पड़ेगा, बट ये हुआ कि मम्मी जेल चले गए और प्लस पापा भी जेल चले गए, तो उसके बीच में हम लोग इतने अन्याय मतलब इतने अन्याय देखे हैं कि हर छोटे छोटे बच्चों को फिर अपनी माँ से अलग होना पड़ता था, अपने पापाओं से अलग पड़ना था। हम हम ये चाहते थे कि हम हुए हैं लेकिन हमारे हमारे उसमें कोई दूसरा ना हो पाए, हम जो दुख झेले वो ठीक है। तो मतलब हम लोग यही सोचे, जेल से आने के बाद भी हम मम्मी को देखे हर चीज़ में लड़ाई हुआ, तो मेरे एक माइंड मतलब मेरे माइंड में आया कि मेरे को भी मैं पढ़ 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 के साथ मैं भी लड़ सकती हूँ। तो फिर मैं धीरे धीरे लड़ना स्टार्ट कर दी। फिर हर हर राउंड के आंदोलन में जाती हूँ, हर जगह जाती हूँ, मम्मी के साथ धीरे धीरे जाने लग गई।
आपको डर नहीं लगता? पुलिस है वहाँ, इतनी बंदूकें हैं, सारी फायरिंग होती रहती है, डर नहीं लगता आपको?
नहीं, अब जान मरना तो सबको है, चाहे साथ में मरो चाहे अकेले मरो, मरना तो सबको है, इसमें मेरे को कोई डर नहीं रहता।
अभी तो आपकी उम्र बहुत कम है ना तो अभी मरने की बात कहाँ से आ गई?
तो हर चीज़ देखते हुए, हर चीज़ वो करते हुए तो माइंड में ही आ ही जाते क्योंकि इतने वो देखते हुए मतलब कहीं जाते भी हैं या रोड से मतलब हर गाँव में ये ऐसा होता है कि आज हम लोग साथ क्या होने वाला है। कोई मंडाई जाता है, कोई शादियों में जाता है, कोई उसमें जाता है तो हर ये हर एक दिन में ये देखा जाता है कि अरे आज हमारे साथ क्या होने वाला है, आज हमारे साथ क्या करने वाले हैं। हर ऐसे मतलब बस्तर ये खुशहाल तो बिल्कुल भी नहीं है। मैं तो बोल ही नहीं सकती कि बस्तर खुशहाल क्योंकि बस्तर खुशहाल है ही नहीं। क्योंकि हर एक दिन में चाहे वो त्यौहार हो, चाहे वो शादी हो, चाहे वो कोई सीजन भी हो, वो खुशहाल माना ही नहीं जा सकते और हम खुशी माना ही नहीं जा सकते।
जैसे मान लीजिए आप आंदोलन में जाती हैं तो क्या काम करती हैं आप? किस तरह से आप क्या काम करती हैं? क्योंकि आप काफ़ी फ़ोन वोन पे भी काम करती हैं।
मैं आंदोलन में जाने के बाद मतलब ऐसा होता है कि हर कोई जमा हो जाते हैं, हर कोई मतलब पूछने लगता है कि आज हमारे साथ मतलब बताने लगते हैं कि आज हमारे साथ ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था, ऐसा हुआ था। मैं बोली आप ये मतलब मारना मारना पीटना हर हर आंदोलन में हो रहा है। कोई मतलब कोई एक आवाज़ भी मतलब वहाँ से जगाना चाहता है, हर चीज़ करना चाहता है, पर बट ये हो ही नहीं पा रहा है ना, क्योंकि वो अंदर में रहते हैं, पुलिस दबा दे दबा देने की कोशिश करती है, तो वो तो बाहर निकल ही नहीं पाता। जब हम जाते हैं तो दो दो मतलब दो बात तीन बात बात ये निकल आ जाती है। जब हम लोग नहीं जाते हैं तो वो लाठी चार्ज कर लेते हैं, गाँव को आंदोलन तो बंद करवाने की कोशिश करते हैं। हम जाते हैं तो डटे रहते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कि शायद तो ये हमारे साथ आए हुए हैं, हमारे बीच में तो ये हैं, ऐसा लगता होगा, इसलिए वो हम जाते हैं।
आ, सोनी ये बताएँ कि आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत अलग अलग दौर देखे। आ, पहले आप पढ़ाती थी फिर उसके बाद आप आ, आप पुलिस और पूरे सिस्टम के शोषण का एक पूरा बहुत आपने अपने ऊपर उसको झेला जेल में रही सब कुछ हुआ आप कभी चुप नहीं हुई। आज जब आप आई हैं और आपकी बेटी आपके साथ है तब कैसा लग रहा है?
देखिए, मैंने ऐसा कभी सोचा नहीं था कि मेरे बच्चे इतना मतलब एक मेरी लड़ाई का एक हिस्सा बनेंगे और इतना मेरे साथ कदम से कदम मिलाएँगे, ये मेरे नहीं सोचा था। लेकिन जब मैं जेल से रिहा होके गई जब घर, तो तब हम तीनों बच्चे और मैं यानी चारों, उसमें एक बात हुई थी तो बच्चे ने मुझे पूछा था, मम्मी आप जेल से क्या सोच के आए? तो मैंने बोला मैं तो आप लोग के लिए आई हूँ और बस्तर के लिए आई हूँ। तो आप यही सोच के आए हो ना, बस्तर के लिए और हमारे लिए, ठीक है मम्मी वही। तो जब ऐसा कभी हो जाता था कि मैं कभी-कभी अपने फाइट में, अपनी लड़ाई में समय पे पहुँच नहीं पाती थी, कभी-कभी आंदोलन हो रहा है, किसी का इनकाउंटर हो रहा है, कोई महिला बहन का बलात्कार हो रहा है, तो मैं पहुँच नहीं पाती थी। तब मेरे बच्चे मुझे याद दिलाते थे कि कैसे मम्मी आप क्यों नहीं गए अभी तक, आप क्या बोल के आए? तो बस्तर के लिए आए, बस्तर के उन लोगों के लिए आए हो ना जो बस्तर में, जो जंगलों के अंदर में कितनी तड़प की ज़िंदगी जी रहे हैं, कितनी अत्याचारों के जीवन से जी रहे हैं, जूझ रहे हैं, जिनके साथ गलत हो रहा है, तो आप अभी तक क्यों नहीं गए हो? तो हाँ, ये बात तो सच है। फिर मैं चले जाती थी। तब मुझे लगा मेरे बच्चे भी वाकई इतनी समझदार हो गए हैं कि कभी वो रोकते नहीं। तो उन्होंने बोला बच्चे लोग ने कि देखो मम्मी, अगर बाहर निकलते हो तो बस्तर की माँ हो, जब घर के अंदर रहते हो तो हमारी माँ हो। तो हम बस दो चीज़ जानते हैं और आपको एक उम्मीद से बस्तर के लोग ने उस नज़रिए से देखते हैं, उसे मैं कभी तोड़ने मत देना। ये करके बच्चों के बीच में बात हुई। लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा मेरा ज़्यादा मतलब इंटरेस्ट है मेरी छोटी बेटी। इस ये बेटी ने तो हर पल मेरे कदम से कदम रखती है और पूरी जेलों में ये जाती है। जगदलपुर का जेल हो, दंतेवाड़ा की जेल हो।
जेल में जाती हैं कैसे?
जेल में इसलिए जाती है जब मेरे घर में आ, मतलब आते हैं जो जेल में रहने वाले बंदियों का परिवार, तो तब मैं जा नहीं पाती हूँ, टाइम नहीं मिल पाता है या ऐसा होता है तो मैं परेशान होती हूँ। तब मेरी बेटी क्या करती थी, मम्मी क्यों परेशान हो, मैं तो हूँ ना, जाऊँगी। तो बेटा आज सुकमा जेल जाना, ठीक है, अपना गाड़ी में बैठा ली, लोगों को भी बैठा ली, अब चले गई, टमाटर मिर्ची प्याज सब खरीदवा के फिर उनसे मुलाकात करवा दें, मुलाकात करवा के फिर वापस। कभी जगदलपुर में किसी की रिहाई हो रही है और वो परिवार आया है कि नहीं चलो मैडम आप हमारे साथ वहाँ रिहा हो रहे हैं, तो तब मैं बेटी मेरे से बोलती है आपको टाइम नहीं मिल रहा है तो इसका तो मैं जाके वो कर लेती। तो ये जो जेल से जो रिहा हो रहे हैं उनको ले आती है। बीजापुर, दंतेवाड़ा, जगदलपुर चारों जेलों में मेरी बेटी का पूरी दौरा है और रहती है। और कभी कभी जैसा मैं दिल्ली में हूँ, मेरी बेटी अगर छत्तीसगढ़ में बस्तर में और घर में कोई आया तो मेरे से फ़ोन में बोलेगी इस केस के लोग आए हैं मम्मी, ये इतना दूर से आए हैं, क्या करना है? तो मैं बोलेंगी बेटा मैं तो यहाँ हूँ, क्या करें, पर इनको दुखी नहीं कर सकते, इनका काम तो करना है ना, तो अब क्या करें, तो आप बताओ ना क्या करना है। तो मैं बोली कोर्ट में है इनका केस, कौन से कोर्ट में, दंतेवाड़ा, ठीक है मैं जा रही हूँ लेके, चाय पिलाएगी, खाना खिलाएगी, सब खिलाएगी, गाड़ी में बैठाएगी। हमारे पास खुद की गाड़ी नहीं है लेकिन वो सब करवा के वो कोर्ट पहुँचेगी। कोर्ट में फिर मैं अपने वकील को बताती हूँ कि मेरी बेटी आ रही है थोड़ा देख लो, फिर वहाँ जाके पूरा, अब तो ये भी बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती वकील को कि अक्षरा आ रही है, वो खुद पूरा हैंडल कर लेती है। और इससे मुझे मतलब अभी और एक बात अभी वर्तमान में हुआ था, ज़्यादा दिन की नहीं होती, एक बड़ी आंदोलन चल रही थी वहाँ मूलवासी बचाओ मंच से सिलगेर में चल रहा है, वेचापाल में चल रहा है, इधर माड़ तरफ चल रहा है, और वेचापाल के अंदर में मृत्युर करके एक है, थाना पड़ता है, कैंप पड़ता है, तो वहाँ काफ़ी लाठीचार्ज होता रहा, इतने लाठीचार्ज होते था, होता था। तो मैं मैं और मेरी बेटी गए, मेरे को लगा बेटा चल, तो ये बोली मेरे को तो आना ही है, आप ले जाओ ना ले जाओ तो भी मैं आऊँगी, तो चलो। उसके बाद वहाँ पर लोगों ने बताया कल हमको इतनी बुरी तरह पीटे हैं और अभी ये बोल के गई है पोरसी सोर चले गई, वापसी में शाम जैसा हो जाएगा इतना मारेंगे तुम लोग यहाँ एक जन भी नज़र नहीं आओगे बोले हैं, हम कैसे करें। अब मेरे पास समय कम था तो फिर मैं बेटी को बोली अब क्या करें, आप सोचो क्या करना है। तो बोले कि मैं रह जाती हूँ। फिर मेरी बेटी उस आंदोलन में डटी रही और सबको बताने लगी कि आप इस झाड़ में चढ़ो, इस झाड़ में चढ़ो और मोबाइल में उनको पूरा कैच करके रखो, हमको सबूत भी बनानी है, हम हमेशा लड़ते हैं लेकिन आप लोग के पास सबूत नहीं होता है, तो बिन सबूत का हम देश को कैसे बताएंगे कि आपके साथ कुछ हुआ। आज मैं हूँ, मैं खड़ी हूँ, पूरी तरह तैयारी में रहेंगे। तो ऐसे ही बेटी ने पूरा अपना मोर्चा संभाल के ऐसे करके लोगों के बीच में थी, लेकिन उस ऐसा करती है तो पुलिस नहीं आते हैं। तो तब ये बोलती है मम्मी पता चल गया पुलिस को, आप सोचो सोनी सोरी से ही पुलिस डरती थी, लेकिन अब तो अब हमसे भी डरने लग गई है पुलिस, उनको पता चल गया है। आज आज ना बिल्कुल मारे नहीं है, कुछ नहीं किया, पुलिस उसी रूट से आई है, लेकिन अब सावधानी अपना परेड करते हुए चले गई है मम्मी, अब तो आज बच गए। फिर मैं जब लोगों से पूछती हूँ बेटी को वापस भेजो, तो जनता बोलती है नहीं हम आपकी बेटी को नहीं भेजो, आपकी बेटी ना हमारी बेटी है, हम नहीं भेजेंगे। आज देखे इतनी छोटी है तो क्या हुआ, लेकिन आज रहने से हमारा लाठी चार्ज नहीं हुआ, हमको मारपीट नहीं किया गया, नहीं वो नहीं आएगी आज, हम कल भेजेंगे या दो चार दिन इस आंदोलन में रहने दो। मतलब मेरे को तब लगा कि बच्ची भी कितनी ताकत से। फिर मैं अक्सर से पूछती, डरती नहीं है बेटा? डर नहीं लगता है मम्मी।
तो जंगल ये जो जेल वेल जाती हैं तो कैसे सीखा वहाँ तो एंट्री वेंट्री करनी पड़ती है, कैसे करती हैं?
मम्मी से मिलने जाती थी तो सीख गई मैं। पहले जब मम्मी जेल में थे तो मेरे नाना ले जाते थे, तब मैं धीरे धीरे सीख गई।
जेल में कितने लोगों से मिल चुके हैं अभी तक? कुछ अंदाजा?
मैं दस लोग से मिली चुकी हूँ। हाँ हाँ और फिर निकाल मतलब निकले भी बहुत लोग हैं।
दस लोगों से मिल चुकी होंगी। अच्छा निकल भी गए हैं काफ़ी लोग।
हाँ हाँ वो जो निर्मला अक्का जो जिनके ऊपर धारा लगाई हुई थी वो तो चौदह पंद्रह साल जेल में थी ना तो वो भी निकले थे तो उस टाइम भी मैं गई थी।
हम्म हम्म अच्छा हम्म हम्म, हम्म, आ, तो क्या लगता है कि अक्षरा को देख के बाकी और बच्चे भी आ रहे हैं?
हाँ बच्चे, मेरी बड़ी बेटी तो खैर अपनी शादी उदी कर ली और अक्षरा है बेटा पढ़ रहे हैं, लेकिन इतना पता है कि तीनों बच्चे में कभी मुझे कमज़ोर होने नहीं दिया। मेरा केमिकल
वही मैं कह रही हूँ बाकी और बच्चे भी इसको देख कर आते हैं आपके स्कूल में जहाँ जाते हैं वहाँ और भी बच्चे सोचते हैं?
अभी तक तो नहीं है। <laughs> अभी तक नहीं सोचते हैं। जब पता आगे चल के सोच लें तो। हाँ।
क्या आगे करने का मन है आपका? पढ़ाई आगे करेंगी?
हाँ मैं मतलब जो ट्वेल्थ मतलब इलेवेंथ में आर्ट्स लेने की सोच रही हूँ। पॉलिटिक्स में जाऊँगी। आर्ट्स लेने की सोच रही हूँ।
पॉलिटिक्स में जाना है?
हाँ मतलब वही सामाजिक कार्यकर्ता ही बनना है।
अच्छा चलिए बहुत अच्छा लगा बात करके। Thank you.